जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने daily current affairs की क्लास पर। दोस्तों आज है 9 फरवरी 2024 और 9 फरवरी 2024 से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट current affairs होने वाली है उसे मैं आप लोगों के लिए डिस्कस करने वाला हूं। तो पूरे जोश के साथ, पूरे होश के साथ आज के सेशन का आगाज करते हैं और खुद से कहते हैं जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। और आज का टारगेट भी सेट करते हैं और निश्चित करते हैं कि आज मुझे 6 से 7 घंटे पढ़ाई करनी है। ठीक है, आइए देखते हैं सबसे पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, विश्व पुस्तक मेले 2024 का जो आयोजन है ये कहां पर किया जाएगा? Where will be world book fair 2024 be organised? तो साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा विश्व पुस्तक मेला न्यू दिल्ली में आयोजित किया जाएगा। कहां पर? न्यू दिल्ली में इसका आयोजन किया जाएगा। बात यहां पे कोलकाता की भी कर लेते हैं तो कोलकाता में अंतरराष्ट्रीय पुस्तक मेले का आयोजन हो चुका है। कहां पर? कोलकाता में अंतरराष्ट्रीय पुस्तक मेले का आयोजन हुआ है। फरीदाबाद में क्या हुआ दोस्तों? सूरजकुंड अंतरराष्ट्रीय मेला हुआ, सूरजकुंड अंतरराष्ट्रीय शिल्प मेला हुआ है। और चेन्नई में वैश्विक समुद्र शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया। तो मैंने आपको सारे ऑप्शन भी बता दिए। अब आइए बढ़ते न्यू दिल्ली के बारे में हम डिस्कस करते हैं जहां पर विश्व पुस्तक मेला होगा। देखिए इसका जो इवेंट है ये कब से ऑर्गेनाइज होगा, तो कल 10 फरवरी है और 10 फरवरी से लेकर 18 फरवरी तक इसका आयोजन किया जाएगा। और स्थान है प्रगति मैदान। प्रगति मैदान पर ही विश्व पुस्तक मेले का आयोजन किया जाता है, जहां दुनिया भर का बुक का कलेक्शन होता है। बहुत ही यहां पर इसकी जो प्राइस होती है कम रखी जाती है और लोगों को यहाँ पर अवेयर किया जाता है कि पुस्तक पढ़ना कितना इंपॉर्टेंट है। अगर आप बुक से जुड़ेंगे तो आपकी लाइफ जो है वो इग्नाइट हो जाएगी। और मैं भी आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि हर महीने, हर हफ्ते कोई एक नई बुक को पढ़ें, जिससे आपका नॉलेज बढ़ेगा और आपको देश दुनिया के बारे में और भी चीजें जानने को मिलेंगी। दोस्तों यहाँ पे हम जान लेते हैं कि जो हमारा मुख्य अतिथि देश है वो कौन है, तो सऊदी अरब है, पूछा जा सकता है। और इसका जो आयोजन कर रहा है तो भारत में एनबीटी है, जिसे हम बोलते हैं नेशनल बुक ट्रस्ट, इनके द्वारा इसका आयोजन किया जा रहा है। आप मेरे पीछे युवराज मलिक को देख रहे हैं and he is the director of National Book Trust. ये नेशनल बुक ट्रस्ट के निदेशक हैं। नेशनल बुक ट्रस्ट की स्थापना अगर मैं आपसे पूछूं कब हुई, 1957। और जो विश्व पुस्तक मेला है कई सालों से ऑर्गेनाइज हो रहा है और इसकी शुरुआत हुई है 1972 से इसकी शुरुआत हुई है और विश्व पुस्तक मेला यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया जा रहा है बहुत ही व्यापक स्तर पर। अब दोस्तों बात यहाँ पर मेले की की है तो मेले से रिलेटेड परीक्षा संजीवनी भी आपको देना जरूरी है और मेले से संबंधित current affairs को डिस्कस करेंगे। मैं अगर आपसे पूछूं कि श्रवणी मेला कहां पर लगता है, तो श्रवणी मेला झारखंड में लगता है और ये जगह है देवघर।
याद रखें कहां पे लगता है? देवघर में लगता है। ग्लोबल आयुर्वेद जो मेला है उसका आयोजन कहां पर किया गया? केरल में किया गया है, तिरुवनंतपुरम में किया गया। गोल मेला कहां पर आयोजित किया गया? तो उधमपुर जम्मू कश्मीर में यहां पर आयोजित किया गया गोल मेला। देखिए नेक्स्ट अगर हम बात करें अंतरराष्ट्रीय खाद्य और आतिथ्य मेला, जिसे हम बोलते हैं आहार, यानी international food and hospitality fair, hospitality fair कहां पर हुआ है? तो ये न्यू दिल्ली में आयोजित किया गया है, ये बात आप याद रखेंगे। 2023 में पहली बार पंजाब सरकार ने झींगा मेला का आयोजन किया गया है। झींगा के बारे में लोगों को अवेयरनेस और झींगा की कृषि को बढ़ाने के लिए, झींगा के उत्पादन को बढ़ाने के लिए, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको परीक्षा संजीवनी में और भी फेयर्स बताऊंगा, क्योंकि जब भी मैं एक क्वेश्चन पढ़ाता हूं उससे रिलेटेड मैं आपको सारी चीजें डिटेल से बता देता हूं, सब कुछ रिवाइज करा देता हूं क्लास में, ताकि आपको क्लास में याद हो जाए। तो पश्चिम बंगाल में एक बहुत इंपॉर्टेंट मेला लगता है, इसे बोलते हैं गंगा सागर मेला, पुष्कर मेला, डेजर्ट मेला, और यहाँ पर ऊंट मेला भी लगता है, राजस्थान में लगता है। कहाँ पर? राजस्थान में। देखिए सोनपुर मवेशी मेला बिहार में लगता है, हेमिस गोम्पा मेला लद्दाख में, अंबुबाची मेला की हम बात करें तो असम में लगता है, कोलायत मेला राजस्थान में, बेड़ेश्वर धाम मेला राजस्थान में लगता है, और चंद्रभागा मेला भी राजस्थान में लगता है। आइए बढ़ते दोस्तों दूसरे प्रश्न की तरफ। सेकंड इंपॉर्टेंट Current Affairs आप सभी के सामने रहा, गुरु श्रील प्रभुपाद की डेढ़ सौवीं जयंती कार्यक्रम का आयोजन कहां किया गया है? Where is one fiftieth birth anniversary programme of Guru Srila Prabhupada organised? तो दोस्तों ये न्यू दिल्ली में, कहां पर? न्यू दिल्ली में मंडपम जो जगह है जहां पे जी ट्वेंटी सम्मेलन हुआ, वहां पर डेढ़ सौ नंबर की जयंती कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसमें पीएम मोदी जी उपस्थित रहे हैं। तो आप मेरे पीछे गुरु श्रील, गुरु श्रील प्रभुपाद को देख पा रहे हैं, यहां पर आप देख पा रहे हैं। तो दोस्तों इनकी डेढ़ सौवीं जयंती का कार्यक्रम किया गया, इनका डेढ़ सौ नंबर का बर्थ एनिवर्सरी मनाया गया। जगह कहां पर? भारत मंडपम वो जगह है। दोस्तों ये जगह तो आपको पता ही है, जी ट्वेंटी सम्मेलन कहां पर हुआ था? यहीं पर हुआ था। दो हज़ार तेईस का सम्मेलन यहीं पर हुआ था। दो हज़ार चौबीस का इस साल सम्मेलन कहां पर होने वाला है? ब्राजील में होने वाला है। दो हज़ार पच्चीस का सम्मेलन कहां पर होगा? साउथ अफ्रीका में होगा। कहां पर होगा? साउथ अफ्रीका में। अगर मैं आपसे पूछूं दो हज़ार जो बाईस का सम्मेलन था कहां हुआ था? इंडोनेशिया में हुआ था। दो हज़ार इक्कीस का सम्मेलन कहां पर हुआ है? इटली में हुआ दो हज़ार इक्कीस का सम्मेलन। तो मैंने आपको पूरे पांच सालों का सम्मेलन बता दिया एक साथ। अब दोस्तों आइए वापस से बढ़ते हैं गुरु श्रील प्रभुपाद के डेढ़ सौ जयंती के कार्यक्रम के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर एक स्मारक टिक, टिकट और एक सिक्का जारी किया गया है इस जयंती के अवसर पर।
अब दोस्तों इनके बारे में जानते हैं, गुरु श्रील प्रभुपाद जी के बारे में जानते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि इनका जन्म कहां पर हुआ तो कोलकाता वो जगह है जहां पर इनका जन्म हुआ 1896 में, और इन्होंने गौड़ी मिशन की स्थापना की थी। कौन सा मिशन? गौड़ीय मिशन की स्थापना की। दोस्तों इनका संबंध वैष्णववाद से है। वैष्णववाद क्या होता है दोस्तों? जो गुरु, जो वैष्णववाद वो होते हैं जो भगवान विष्णु की पूजा करते हैं और भगवान विष्णु के जितने अवतार हैं उनकी पूजा करते हैं, उन्हें वैष्णववाद से संबंधित माना जाता है। इन्होंने इस्कॉन की स्थापना की। आज इस्कॉन केवल भारत में नहीं दोस्तों, पूरी दुनिया में इसके ब्रांचेस है। पूरी दुनिया यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण की जो उपदेश है, भगवान श्री कृष्ण की जो टीचिंग है, उसको पूरी दुनिया फॉलो कर रही है। मैं खुद फॉलो करता हूं और आपको भी गीता पढ़ना चाहिए। तो इसमें बहुत बड़ा रोल यहाँ पर गुरु श्रील प्रभुपाद जी का है, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको महत्वपूर्ण Current Affairs बताने वाला हूं परीक्षा संजीवनी में, जो आपसे पूछा जा सकता है। तो गोवा में क्या किया गया है, पीएम मोदी जी ने यहाँ पर ओएनजीसी सी सर्वाइकल सेंटर्स का उद्घाटन किया है। इसमें क्या होगा, इसमें ट्रेनिंग दी जाएगी जहां पर अगर समुद्र में किसी प्रकार का आपदा आता है तो उससे यहां पर हम पहले से ट्रेन करेंगे अपने लोगों को। भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो ये कहां पर हुआ है, न्यू दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया गया है। भारत पूरी दुनिया को बताना चाहता है कि किस प्रकार से भारत की जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है वो बढ़ रही है और वो भारत पे इन्वेस्ट करे, भारत पर, भारत से चीजें खरीदे। प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना का लक्ष्य है 1 करोड़ रूफटॉप जो यहाँ पर सोलर पैनल की स्थापना किया जाए, जो गरीब लोग हैं उनके घरों पर, ताकि उनकी बिजली की बचत हो और उनका बिल भी कम आए और यहाँ पे पर्यावरण के प्रदूषण को भी कम किया जा सके। 27वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन कहां पर हुआ है? नासिक में हुआ है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने लक्षद्वीप में परियोजनाओं का उद्घाटन किया है और इसके लिए 1156 करोड़ रुपए स्वीकृत किए हैं। आपको पता है कि यहाँ पर टूरिज्म को बढ़ाने की कोशिश की जा रही है और मालदीव्स को, मालदीव्स का टूरिज्म गिरा करके यहाँ पर लक्षद्वीप का टूरिज्म बढ़ाने का मकसद है, ठीक है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं यहाँ पर daily current affairs और मैं हूं आप सभी का Raja Gupta, जो लगातार आपको मैं daily current affairs पढ़ा रहा हूं और मैंने आज 800वां एपिसोड पूरा कर लिया है। आज हमारा 800 दिन हो गया। ये जो प्यार है और ये जो आपके बीच में मेरे बीच में जो रिश्ता है गुरु और शिष्य का, ये जीवन पर्यंत बने रहे। और दोस्तों 800 नंबर का आज लेक्चर आप पढ़ रहे हैं और यहाँ तक पहुंचाया आपने, इसके लिए बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रिया। ये जो यात्रा थी आपके बिना संभव नहीं थी। दोस्तों इस क्लास की जो विशेषताएं हैं, ये क्लास आपको हिंदी माध्यम में, इंग्लिश माध्यम दोनों माध्यम में मिलता है और आपको static gk मिलता है, ल्यूसेंट static gk क्लास मिलती है, इंग्लिश और हिंदी मीडियम तो मैंने आपको बताया ही है। लगातार हम इस पर काम कर रहे हैं, जो भी आपके बेहतरीन सुझाव हो वो भी आप बताइएगा।
Studykar Application हमारा एप्लीकेशन है जहां पर आप daily current affairs की पीडीएफ को लगातार डाउनलोड कर सकते हैं किसी भी महीने का, किसी भी दिन का। और दोस्तों यहां पर आप daily current affairs की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Raja Gupta current affairs हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिएगा। यहाँ पे टेस्ट भी होता है, इंपॉर्टेंट अपडेट्स नोटिफिकेशंस के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो दोस्तों ये आप कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए देखते हैं। सातवां हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? The seventh Indian Ocean Conference is being held in which country? तो दोस्तों सातवां हिंद महासागर सम्मेलन कहां पर हो रहा है? ऑस्ट्रेलिया में इसका आयोजन किया जा रहा है। कहां पर? ऑस्ट्रेलिया में। तो दोस्तों श्रीलंका में, श्रीलंका और भारत के बीच में एक युद्ध अभ्यास होता है जिसे बोलते हैं स्लीनेक्स बोलते हैं, ठीक है। भारत में 2023 में जी ट्वेंटी सम्मेलन हुआ है। जी सेवन सम्मेलन कहां पर हुआ है? 2023 में, ये जापान में हुआ था जी सेवन सम्मेलन। तो दोस्तों सातवां हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन ऑस्ट्रेलिया में किया गया और ये 9 से लेकर 10 फरवरी के बीच में इसका आयोजन किया जाएगा। जो जगह है वो पर्थ है। और दोस्तों इसका जो थीम है एक स्थिर और टिकाऊ हिंद महासागर की ओर, ठीक है। जो हिंद महासागर क्षेत्र है उसको प्रॉपरली डेवलप करना, उसके जितने भी मेंबर कंट्रीज हैं इसको आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं। इसमें भारत की तरफ से जो पार्टिसिपेट करेंगे भारत के फॉरेन मिनिस्टर पार्टिसिपेट करेंगे और ये है वो है एस जयशंकर साहब। हिंद महासागर सम्मेलन का जो पहला संस्करण था 2016 में हुआ था और जगह है सिंगापुर। दोस्तों हिंद महासागर की अगर हम बात करें तो देखें आप जो इंडियन ओशन है, इंडियन ओशन वाला रीजन आप देखें तो ये आप देख पा रहे हैं भारत के दक्षिण में ये पूरा जो रीजन आप देख पा रहे हैं हिंद महासागर क्षेत्र है। ये दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा महासागर है, दुनिया का सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर है, ठीक है। और इसका जो टोटल एरिया है वो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं seven crore thirty four lakh twenty five thousand five hundred kilometre square. और ये महासागर का सबसे बड़ा जो द्वीप है वो मेडागास्कर है, जो यहाँ पे लोकेटेड है, अफ्रीका के पास है मेडागास्कर। अब दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट सम्मेलन मैं आपको और भी बता रहा हूं जो आपसे पूछे जा सकते हैं। कॉप 28 शिखर सम्मेलन कहां पर हुआ? दुबई यूएई में। कॉप 29 अजरबैजान के बाकू में होगा। विश्व निवेश सम्मेलन न्यू दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया गया। हेमफेस्ट 2023 अहमदाबाद में। बायो एनर्जी समिट 2023 न्यू दिल्ली में आयोजित किया गया। Global Buddhist summit New Delhi में ऑर्गेनाइज किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने रहा, सरकार के द्वारा किस देश की सीमा पर बाढ़ फेसिंग लगाने का फैसला किया है? बाढ़ मतलब बाउंड्री, बीच में फेसिंग की जाएगी ताकि दो देशों की सीमा के बीच में एक आप कह सकते हैं सीमा बन सके, ठीक है, जिससे दोनों के बीच में आवाजाही बंद हो जाए, उससे बाढ़ फेसिंग लगाया जाता है। तो भारत और म्यांमार के बीच में यहां पर जो बहुत सारे आतंकवादी हैं और जो वहां से लगातार इन्फिल्ट्रेशन हो रहा है, तो वहां से हमें लोगों को रोकना है, उसके आवाजाही को रोकना है, जो अवैध लोग हैं उनको यहाँ पर रोकना है, इसका मकसद है। उससे क्या होगा दोस्तों, हमारी नेशनल सिक्योरिटी जो है वो प्रभावित हो रही है। अगर हम उनको परमिशन देते तो हो सकता कोई आतंकवादी आकर के मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम, जो हमारे ईस्टर्न वाले जो स्टेट हैं उसमें नॉर्थ ईस्ट वाले जो स्टेट हैं वहां पर जाकर के डिस्टर्बेंस क्रिएट कर दें। तो इसलिए सरकार ने फैसला किया है कि वहां पर हम बाड़ लगाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों केंद्र सरकार, आप ध्यान दीजिएगा, अभी इसके बारे में हमने पहले से भी बात की थी, लेकिन इसके बारे में और अपडेट आया इसलिए क्वेश्चन को लेकर के आए हैं। तो 1600 किलोमीटर का बॉर्डर है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आप ये अरुणाचल प्रदेश देखिए, आप कहां कहां पे बाड़ लगाया जा रहा है और कौन कौन सी सीमा यहां पर छू रही है। तो आप ये देखिए, रेड लाइन जो आप मार्क देख रहे हैं म्यांमार की है। यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ये चार राज्य हैं जो म्यांमार के साथ सीमा बनाते हैं और यहाँ पे 1600 किलोमीटर का बॉर्डर साझा करते हैं। तो 1643 किलोमीटर एक लंबा केंद्र सरकार के द्वारा भारत और म्यांमार के बीच में विद्रोहियों को रोकना है, घुसपैठियों को रोकना है, जो इंसर्जेंट है, जो इनफिल्ट्रेटर्स हैं, उनको रोकने के लिए यहाँ पर बाड़ और फेंसिंग लगाई जा रही है, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई। तो मणिपुर के मोरे में 10 किलोमीटर की दूरी पर पहले से ही बाड़ लगाई जा चुकी है। पहले से हम एक काम कर रहे थे, लेकिन हम प्रॉपरली अब मैनेज कर रहे हैं। अरुणाचल प्रदेश और मणिपुर में हर एक किलोमीटर की दूरी पर फेंसिंग की जाएगी और मतलब एक एक किलोमीटर बीच में यहाँ पे फेंसिंग की जाए ताकि कोई भी आ ही ना सके। म्यांमार की बात कर लें तो म्यांमार के पड़ोसी देशों को देख लेते हैं। तो आप यहाँ पर म्यांमार देख पा रहे हैं, म्यांमार यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तो इधर तरफ से चाइना से उसका बॉर्डर लगा हुआ है, फिर इधर लाओस से लगा हुआ, थाईलैंड से लगा हुआ है, ठीक है। तो इस प्रकार से म्यांमार की सीमा है। इधर नीचे अंडमान सी है। म्यांमार की कैपिटल है नेपैदाव, ठीक है। यहाँ के प्रेसिडेंट है माइंड सुए, जो एक्टिंग प्रेसिडेंट है। यहाँ पे आ, यहाँ पे आर्मी का शासन चल रहा है और यहाँ पे क्या हुआ है, तख्ता पलट हुआ था। और यहाँ की जो करेंसी है वो क्या थे, यहाँ की करेंसी। भारत के साथ पड़ोसी देशों के साथ जो सीमा है मैं उसके बारे में तो पूरा डिटेल नहीं जाऊंगा, लेकिन सबसे ज्यादा जो सीमा लगती है वो बांग्लादेश से लगती है, जो 4096.7 किलोमीटर है। इससे पांच राज्यों की सीमा छू रही है बांग्लादेश से, असम, मेघालय, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम, ठीक है। और यहाँ पर एक और है असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल। यहाँ पर एक असम, मेघालय, हाँ पांच राज्य के नाम मैंने आपको बता दिए। तो पांच राज्यों के साथ इसकी सीमा छूती है, ठीक है। नेपाल के साथ हमारी सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर की सीमा है और नेपाल के साथ उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, सिक्किम और पश्चिम बंगाल, पांच राज्यों के साथ सीमा नेपाल से भी लगती है। म्यांमार के साथ चार राज्यों के साथ, जो मैं आपको बता चुका हूं।
अगला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर ये रहा, आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में सबसे शीर्ष पर पहुंचने वाले पहले भारतीय तेज गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में शीर्ष में पहुंचने वाले सबसे पहले बॉलर जो है, आ, शायद मैंने तेज गेंदबाज, हाँ सही बोला मैंने, तो सबसे तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह बने हैं, ठीक है। तो सबसे ऊपर पहुंचे। ये कैसे बॉलर है दोस्तों जो टी ट्वेंटी में पहले नंबर पे और इसके अलावा ओडीआई फॉर्मेट में पहले नंबर पे, अब टेस्ट फॉर्मेट में भी पहले नंबर पे। आपने देखा होगा इनकी भयानक यॉर्कर, और मैं खुद इनका फैन हूं एज अ जो सबसे बेस्ट बॉलर है पूरी दुनिया के जसप्रीत बुमराह हैं। और यहाँ पर बीच में काफी चोटिल होते हुए फिर भी इतना अच्छा परफॉर्म किया, इनसे कुछ सीखने को हमेशा आपको मिलता रहेगा। तो पहले ऐसे भारतीय तेज गेंदबाज बन गए हैं जो आईसीसी की टेस्ट रैंकिंग में सबसे ऊपर है, ठीक है। और स्पिनर अश्विन, रविंद्र जडेजा, बिशन सिंह बेदी के बाद नंबर एक स्थान हासिल करने वाले चौथे खिलाड़ी हैं। ये फास्ट बॉलर हैं और ये स्पिनर थे जो पहले फर्स्ट रैंक पे पहुंच चुके हैं इनसे पहले। अब दोस्तों परीक्षा संजीवनी में मैं आपको स्पोर्ट्स Current Affairs के बारे में बताने वाला हूं। तो टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज्यादा शतक लगाने का रिकॉर्ड रोहित शर्मा के पास है, इन्होंने पांच शतक जड़ा है। विश्वनाथन आनंद को किसने पछाड़ दिया? आर प्रज्ञान आनंद ने, और ये तमिलनाडु राज्य से बिलोंग करते हैं। इनकी बहन का नाम है आर वैशाली, जो भारत की 84 नंबर की ग्रैंड मास्टर हैं। सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर आर प्रज्ञान आनंद है, ठीक है, तमिलनाडु राज्य से बिलोंग करते हैं। इसके अलावा दिसंबर 2023 में प्लेयर ऑफ द मंथ की घोषणा हुई है और पैट कमिंस जो कि ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज हैं और दीप्ति शर्मा भारत की हैं, यहाँ पर ये दोनों को प्लेयर ऑफ द मंथ चुना गया है दिसंबर महीने के लिए। अभी बीच गेम्स हुए थे दीव में और 2024 में एमपी में पहला स्थान हासिल किया, एमपी ने सबसे पहला स्थान हासिल किया। दोस्तों आज की नॉलेज की फैक्ट्री में मैं आपको फादर ऑफ रेवोल्यूशंस के बारे में बताने वाला हूं। भारत में बहुत सारी क्रांतियां आई जिन्होंने कुछ ना कुछ सेक्टर को बहुत बढ़ाया है। तो सबसे पहले ग्रीन रेवोल्यूशन की बात करेंगे, M S Swaminathan. M S Swaminathan ये हरित क्रांति के जनक हैं, इनका निधन हो गया है, ये अब हमारे बीच में नहीं रहे। तो अनाज उत्पादन, खासकर कौन सा, गेहूं और चावल के उत्पादन में इन्होंने बहुत अच्छा काम किया। नीली क्रांति का जो मकसद है, इसमें फिश, मछली का उत्पादन और मैरीन प्रोडक्शन, जो समुद्र में जीव पाए जाते हैं, उनके लिए नीली क्रांति जनक स्टार्ट की गई थी। अरुण कृष्णन इसके फादर कहे जाते हैं। डॉक्टर वर्गीस कुरियन की हम बात करें तो इन्हें फादर ऑफ व्हाइट रेवोल्यूशन कहा जाता है, यानी दुग्ध उत्पादन के लिए जाने जाते हैं। प्रेरित प्रजनन क्रांति का जनक हीरालाल चौधरी को माना जाता है। गुलाबी क्रांति के जनक कौन है? दुर्गेश पटेल। झींगा मछली, झींगा झींगा मछली उत्पादन के लिए गुलाबी क्रांति स्टार्ट की गई। स्वर्णिम क्रांति का जो जनक है निरपक तुतेज को बनाया गया। कौन? निरपक तुतेज। स्वर्णिम क्रांति में क्या क्या आता है?
सब्जियां, फल, तो जितने भी हॉर्टिकल्चर, ये सब कुछ आता स्वर्णिम क्रांति में। इसके उत्पादन के लिए निरपक तुतेज ने, निरपक तुतेज को जनक कहा जाता है। लाल क्रांति में आता है मांस और टमाटर के उत्पादन को बढ़ाने के लिए, जो तो विशाल तिवारी इसके फादर कहे जाते हैं। सिल्वर क्रांति मतलब रजत क्रांति, अंडा उत्पादन के लिए इंदिरा गांधी जी को यहाँ पे फादर ऑफ रेवोल्यूशन में शामिल किया जाता है। आइए बढ़ते दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स, छठवां प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पर ही रहा। पहली बार फिट इंडिया मूवमेंट के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? Who has been appointed as the brand ambassador of Fit India Movement for the first time? तो दोस्तों फिट इंडिया मूवमेंट में IRS officer, Indian revenue service में है ये नरेंद्र कुमार यादव, यहां पर इन्हें ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। महेंद्र सिंह धोनी एसबीआई के और जियो मार्ट के ब्रांड एम्बेसडर हैं। एसबीआई और जियो मार्ट के ब्रांड एम्बेसडर एमएस धोनी है। सौरभ गांगुली पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल के ब्रांड एम्बेसडर सौरभ गांगुली हैं। कैटरीना कैफ की बात करें तो यूनिक्लो, यूनिक्लो आपने अगर ब्रांड सुना होगा तो यूनिक्लो एक क्लॉथिंग ब्रांड है, कैटरीना कैफ उनकी ब्रांड एम्बेसडर है। तो Narendra Kumar Yadav fit India movement के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं। आप मेरे पीछे आईआरएस ऑफिसर नरेंद्र कुमार यादव को देख रहे हैं और इन्हें ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। 2009 में ये आईआरएस ऑफिसर बने थे यादव जी। दोस्तों फिट इंडिया मूवमेंट की बात करें जिसका मकसद है अपने आप को फिजिकली फिट रखना, ठीक है दोस्तों, आप फिजिकली फिट रख सकते हो यहाँ पर एरोबिक्स करके, साइकिलिंग करके, योगा करके, जिम जा करके और प्राणायाम करके, तो आप अपने आप को फिट रखें, जो बहुत जरूरी है। 2019 में इसकी शुरुआत हुई है और दैनिक जीवन में जो शारीरिक गतिविधि है, फिजिकल एक्टिविटी है, और अपने साथ खेल को शामिल करना, इसको प्रोत्साहित करना फिट इंडिया मूवमेंट का मकसद है। दोस्तों यहाँ पे बोट के अभी ब्रांड एम्बेसडर बने हैं, जो आपने सुना होगा बोट की घड़ियां आती हैं, बोट का यहाँ पर घड़ी के अलावा आपने देखा है जो म्यूजिक सिस्टम है इनका, तो बहुत ही अच्छा है बोट का, तो रणवीर सिंह इसके ब्रांड एम्बेसडर है। Shahrukh Khan ICC world cup 2023 के ब्रांड एम्बेसडर और global brand ambassador Sachin Tendulkar को बनाया गया था। लग्जरी गाड़ी ब्रांड है राडो, तो घड़ी है ये, गाड़ी नहीं है, घड़ी, तो घड़ी है ये, गाड़ी नहीं है, तो कैटरीना कैफ इसके ब्रांड एम्बेसडर है। त्रिपुरा पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर सौरभ गांगुली हैं। पेप्सिको इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर रणवीर सिंह है। एनएमडीसी के ब्रांड एम्बेसडर निखत जरीन है जो कि मुक्केबाज हैं। प्यूमा के ब्रांड एम्बेसडर मोहम्मद शमी है। अभी इनको कौन सा पुरस्कार दिया गया दोस्तों? अर्जुन पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। प्रसून जोशी को उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। आइए बढ़ते दोस्तों अगला क्वेश्चन, विश्व रक्षा प्रदर्शनी 2024 का आयोजन किस देश में किया गया है? The World Defence Exhibition 2024 has been organised in which country? तो दोस्तों ये जगह है सऊदी अरब।
कौन सा जगह है? सऊदी अरब। दोस्तों यूएई में अभी क्या हुआ था, 2023 में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कॉन्फ्रेंस हुआ था, एआई पे कॉन्फ्रेंस हुआ था, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस यूएई में हुआ था। अभी ईरान ने क्या किया दोस्तों, ईरान ने क्या किया है, ईरान ने भारत को वीजा फ्री, यानी कि भारत के जो पर्यटक है वहां पे जा सकते हैं विदाउट एनी वीजा के परमिशन पे। जापान में क्या हुआ है, तो जापान में जी सेवन सम्मेलन हुआ है, आपको पता है। तो विश्व रक्षा प्रदर्शनी 2024 का आयोजन सऊदी अरब में किया गया है और दोस्तों 4 से लेके 8 फरवरी के बीच में इसका आयोजन हुआ है। भारत की तरफ से जो भारत के जो रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट शामिल हुए, भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह है, लेकिन रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट हैं जो भारत की तरफ से इन्होंने रिप्रेजेंट किया है। दोस्तों विश्व रक्षा प्रदर्शनी का मकसद क्या है, तो विश्व रक्षा प्रदर्शनी का मकसद यही है कि दुनिया भर के जितने भी डिफेंस के क्षेत्र में कंपनियां काम कर रही हैं, तो किस प्रकार से हम अपने डिफेंस की तकनीक को और इम्प्रूव कर सकते हैं और आपस में एक दूसरे को कोऑपरेट कर सकते हैं, कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। तो इसको बढ़ावा देने के लिए विश्व रक्षा प्रदर्शनी का आयोजन किया गया 2024 में सऊदी अरब में। सऊदी अरब कहां पर है, बार बार मैं आपको लोकेशन बताता हूं ताकि आपके दिमाग में छप जाए। तो सऊदी अरब आप यहां पे देख रहे हैं, भारत के रिस्पेक्ट पर यह वेस्टर्न तरफ है। तो सऊदी अरब के पड़ोसी देश देखिए, यूएई यहां पर है, ओमान यहां पर है, यमन यहां देखें, यमन आप यहां पर देख पा रहे हैं, ठीक है। और यमन के बगल में आपको लाल सागर दिख रहा है, सऊदी अरब के बगल में लाल सागर दिख रहा है, इजिप्ट के बगल में लाल सागर दिख रहा है। भारत के लिए ये जगह बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर भारत को यूरोप से ट्रेड करना है तो लाल सागर होते हुए ही भारत को करना होगा। और सऊदी अरब के बगल में यहाँ पे इराक है, इधर देखिए कुवैत है, और कतर जो देश है वो सऊदी अरब के बगल में है। ये सारी मुस्लिम कंट्रीज हैं, गल्फ कंट्रीज हैं। इसकी कैपिटल रियाद है, सऊदी रियाल इसकी करेंसी है। मोहम्मद बिन सलमान यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। दोस्तों अभी यहाँ पर एक एक्सपो हुआ है 2023 का वर्ल्ड फेयर जो है 2000 होगा, सॉरी 2030 का, वो कहां पर होगा? सऊदी अरब में आयोजित किया जाएगा। एक्सपो 2030 वर्ल्ड फेयर का आयोजन किया जाएगा, ठीक है। चलिए आइए बढ़ते क्वेश्चन नंबर एट, आठवें प्रश्न की तरफ। विधानसभा में समान नागरिक संहिता विधेयक पारित करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो दोस्तों यहां पर मैंने आपको बताया था पहले, अब यहां पर पूरी तरीके से ये लागू हो चुका है और ये पहला राज्य है जिसने इसके लागू किया, उत्तराखंड है। दोस्तों केरल में क्या हुआ है, तो केरल वाटर बजट लागू करने वाला पहला राज्य है जिसने वाटर बजट को लागू किया है, तो ये पहला राज्य है, ठीक है। राजस्थान में क्या हुआ है, right to health bill, Rajasthan में राइट टू हेल्थ बिल लाया गया है राजस्थान में। मध्य प्रदेश की अगर हम बात करें तो बहुत सारी योजनाएं अभी हाल ही में स्टार्ट हुई, लाडली बहना योजना, और यहाँ पे लाडली लक्ष्मी योजना पहले से चल रही है, तो मध्य प्रदेश में इसे लॉन्च किया गया है, ठीक है। अब आइए वापस से बढ़ते हैं उत्तराखंड की तरफ। तो उत्तराखंड में स्वतंत्रता के बाद यानी आफ्टर इंडिपेंडेंस समान नागरिक संहिता विधेयक पारित करने वाला पहला राज्य उत्तराखंड बन गया है। हालांकि यूसीसी के बारे में पहले से प्रावधान गोवा में है, गोवा पहले से यहाँ पर स्वतंत्रता से पहले ही यूसीसी लागू है गोवा में। अब देखिए यहाँ पे यूसीसी जो लागू हुआ है तो इसमें क्या होगा, पर्सनल लॉ खत्म हो जाएंगे और सभी के लिए एक जैसा कानून होगा। यानी आप किसी भी धर्म के लिए इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप किसी भी धर्म के लिए हो, आपके लिए एक जैसा ही कानून लागू होगा दोस्तों। लेकिन एक विशेष बात आपको याद रखनी है, जो वहां पे जनजाति समुदाय है, जो वहां पे एसटी है, उनके लिए कानून एक जैसा नहीं होगा। उनके लिए स्पेशल ट्राइबल कम्युनिटीज के लिए स्पेशल यहाँ पर क्या दिया गया है, एक कह सकते हैं इनको उसमें शामिल नहीं किया जाएगा, बाकी सबके लिए है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे उत्तराखंड से रिलेटेड Current Affairs को डिस्कस करते हैं। तो उत्तराखंड राज्य की पहली हाईकोर्ट की मुख्य न्यायाधीश कौन बनी है? न्यायमूर्ति रितु बहरी बनी है, यह बात आप याद रखेंगे। उत्तराखंड में वैश्विक निवेश निवेश सम्मेलन कहां पर हुआ? देहरादून में इसका आयोजन किया गया है। उत्तराखंड एक ऐसा राज्य हो गया जो मेडिकल कॉलेज में हिंदी एमबीबीएस पाठ्यक्रम को शुरू कर रहा है, और ये सॉरी दूसरा राज्य, पहला राज्य मध्य प्रदेश, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नमीबिया के नए राष्ट्रपति कौन बने? Who has become the new president of Namibia? तो नमीबिया के जो नए राष्ट्रपति बने ही हैं नंगोलो मम्बुम्बा। तो यहां याद रखिएगा नंगोलो मबुम्बा, याद रखेंगे आप, ठीक है। मबुम्बा, आप इनका नाम ही अजीब है। तो नंगोलो मबुम्बा जो है नमीबिया के नए प्रेसिडेंट बने, मेरे पीछे आप देख पा रहे हैं। तो दोस्तों अभी नमीबिया के जो प्रेसिडेंट हैं हेज थे हेज गिंगोबो, तो उनका निधन हो गया कैंसर की वजह से। तो अब वहां पे नए प्रेसिडेंट की जरूरत थी और नया प्रेसिडेंट बनाया गया है। इनके निधन के बाद नंगोलो मबुम्बा नमीबिया के नए प्रेसिडेंट बने हैं। अब नमीबिया कहां पर है? तो साउथ अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में आप देख पा रहे हैं, अफ्रीका महाद्वीप में। तो उसके ऊपर आप अंगोला देख रहे हैं, इसकी बाउंड्री जाम्बिया से जुड़ी है, बोत्सवाना से लगी हुई है, यहां पर आप देख रहे हैं, और साउथ अफ्रीका। तो ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट के आपको साउथ में नमीबिया देखने को मिलेगा। इसकी कैपिटल क्या है? विंडहॉक है, ठीक है। नमीबियाई डॉलर यहाँ की करेंसी है। प्रधानमंत्री है सारा कु गोंगोंगलेवा, ठीक है, सारा कु गोंगलेवा, याद रखिएगा। दोस्तों हाल ही में कुछ अंतरराष्ट्रीय नियुक्तियां हुई, एक बार उससे भी रिवाइज कर लेते हैं। तो अल सल्वाडोर के प्रेसिडेंट नायाब बुकेले बने हैं। ग्रेविरेटल फ्रांस के प्राइम मिनिस्टर, कोमोरोस के राष्ट्रपति अजाली असोमानी है, ग्वाटेमाला का प्रेसिडेंट बर्नार्डो एरेवलो है, ठीक है। आज का आखिरी इंपॉर्टेंट Current Affairs आप सभी के सामने रहा। सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम का नया नाम क्या हो गया है? तो यहाँ पे सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन का नया नाम हो गया है निरंजन शाह स्टेडियम।
क्या हो गया है? निरंजन शाह स्टेडियम इसका नाम हो गया है। तो निरंजन शाह कौन थे? 1960-70 के टाइम के प्लेयर हैं, जो सौराष्ट्र के सौराष्ट्र के लिए 12 ऐसी प्रथम श्रेणी क्रिकेट इन्होंने खेली है और यह इसके अलावा एससीए के सचिव भी रह चुके हैं शाह। तो यहाँ पर इनको इन्हीं के नाम पर क्या रखा गया है? सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम का नाम जो है बदला गया है। सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम का नाम चेंज करके निरंजन शाह के नाम पर रखा गया। दोस्तों बहुत सारे नाम अभी बदले गए हैं, एक बार उससे भी पूरा रिवाइज कर लेते हैं। तो मर्यादा पुरुषोत्तम राम अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा, अब इसका नाम हो गया महर्षि वाल्मीकि अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा। अयोध्या रेलवे स्टेशन हो गया है अयोध्या धाम जंक्शन। पंजोखरा गांव जो कि हरियाणा में है, पंजोखरा साहिब हो गया है। फिरोजाबाद जो कि यूपी में चंद्रनगर हो गया है। आयुष्मान भारत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र आयुष्मान आरोग्य मंदिर हो गया है। अहमदाबाद दिल्ली संपर्क क्रांति एक्सप्रेस अक्षरधाम एक्सप्रेस हो गया है। जो मुगल गार्डन है राष्ट्रपति में, इसे अमृत उद्यान के नाम से जाना जाता है। अल मिन्हाज जो कि यूएई में है, इसे हिंद शहर के नाम से जाना जाता है। दोस्तों यहाँ पे हमारा 10 महत्वपूर्ण Current Affairs खत्म होता है। अब ट्रिपल आर सेशन जारी होता है। ट्रिपल आर सेशन में 10 महत्वपूर्ण क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं पुराने महीनों के। लॉस एंजलिस 2028 में कौन सा खेल शामिल किया गया है? तो दोस्तों क्रिकेट आपको देखने को मिलेगा 2028 के आपके ओलंपिक्स में। नागा रेजिमेंट को प्रेसिडेंट कलर से किसने सम्मानित किया है? तो मनोज पांडे जो भारत के थल सेना अध्यक्ष हैं, इन्होंने सम्मानित किया है। अंडर 20 विश्व जूनियर रैपिड शतरंज चैंपियन कौन बने हैं? तो इनका नाम है रौनक साधवानी। इसरो के द्वारा गगनयान के क्रू एस्केप सिस्टम की टेस्टिंग कब की गई? तो 21 अक्टूबर 2023 को इसकी टेस्टिंग की गई। विझिंजम बंदरगाह किस राज्य में है जहां पहला मालवाहक जहाज पहुंचा है? तो दोस्तों केरल राज्य में है ये, ठीक है। सेना कमांडरों का सम्मेलन कहां पर आयोजित किया जा रहा है? तो न्यू दिल्ली में इसका आयोजन किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस कब मनाया गया? तो 17 अक्टूबर को मनाया जाता है। सरकार ने आधिकारिक तौर पर किस दिन को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस घोषित हुआ? 23 अगस्त को। दोस्तों हमारा जो चंद्रयान मिशन था इस दिन लैंड हुआ और 23 अगस्त 2023 का हमारे लिए ऐतिहासिक जो पल था, भारत चौथा ऐसा देश बना जिसने चंद्रमा पर लैंडिंग की और साउथ पोल पर लैंड करने वाला पहला देश भारत है। 69 नंबर के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? रॉकेटरी the Nambi effect को मिला है, जिसके एक्टर हैं माधवन। नेक्स्ट है, केरल की पहली थ्री डी प्रिंटेड इमारत कहां बनाई गई? तिरुवनंतपुरम में इससे बनाया गया है। दोस्तों कल 8 फरवरी था और 8 फरवरी के Current Affairs का यहाँ पे रिवीजन करेंगे, आइए देखते हैं। भारतीय सेना के उप प्रमुख कौन बने हैं? तो उप प्रमुख बने हैं उपेंद्र द्विवेदी जी।
भारत ऊर्जा सप्ताह 2024 का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? तो दोस्तों 6 से 9 फरवरी के बीच में किया जाएगा। मुख्यमंत्री वयोश्री योजना ये वृद्धों के लिए है, पैंसठ साल से ऊपर, जो महाराष्ट्र में लॉन्च की गई है, जो मेंटली और फिजिकली जो किसी वजह से परेशान है उनके लिए। किस देश ने भारतीय नागरिकों के लिए वीजा फ्री यात्रा नीति की घोषणा की है? तो ये देश है ईरान। किस संस्थान ने हाइपर वेलोसिटी टनल का सफल परीक्षण किया है? तो यह है आईआईटी कानपुर। मियो ओका भारत में किस बैंक के कंट्री निदेशक बने हैं? तो मियो ओका की हम बात करें तो ये एशियाई विकास बैंक के कंट्री निदेशक बने हैं। नेक्स्ट है, किस राज्य में Deenbandhu Chhotu Ram thermal power plant को स्वीकृति प्रदान की गई है? हरियाणा में। नेक्स्ट है, भारत और कुवैत के बीच में फीफा विश्व कप 2026 का क्वालिफायर मैच कहां खेला जाएगा? हैदराबाद में। नेक्स्ट है, नयाब बुकेले किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो नयाब बुकेले अल सल्वाडोर के राष्ट्रपति बने हैं। मार्क फिलिप्स किस देश के प्राइम मिनिस्टर हैं जो भारत की छह दिन की यात्रा पर आए? तो गुयाना के क्या है ये प्रधानमंत्री हैं जो भारत की छह दिन की यात्रा पर आए हैं। दोस्तों रिवर से रिलेटेड आज हम lucent gk के एमसीक्यू लेकर के आए हैं। बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होता है, ध्यान से सुनिएगा। आइए देखते हैं, कौन सा शहर दजला एवं फरात नदियों के संगम पर स्थित है? तो ये जगह है बसरा। लंदन किस नदी के किनारे है? कई बार क्वेश्चन पूछा है, तो लंदन थेम्स नदी के किनारे है। बुडापेस्ट शहर, तो हंगरी की कैपिटल बुडापेस्ट है, ये डेन्यूब नदी के किनारे है। रोम इटली जो नगर है इटली में, ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो टाइबर नदी के किनारे बसा हुआ है रोम। दोस्तों 9 फरवरी आपने Current Affairs को बहुत अच्छे से पढ़ा है। अब दोस्तों बारी आपकी टेस्ट लेने की, ये पता करने की आपने कितने ध्यान से पूरे सेशन को सुना है। आइए देखते हैं, आपका टेस्ट लेते हैं, 10 में से आप कितना स्कोर करते हैं, मुझे कमेंट बॉक्स पे आप बताएंगे। अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मेला 2023 कहां पर हुआ है? स्पेन में आयोजित किया गया। हिंद महासागर सम्मेलन का पहला संस्करण किस वर्ष हुआ था? 2016 में हुआ था। गुरु श्रील प्रभुपाद का जन्म कहाँ हुआ था? तो कोलकाता में इनका जन्म हुआ था। श्रावणी मेला किस राज्य में लगता है? तो झारखंड राज्य में दोस्तों श्रावणी मेला लगता है। ओएनजीसी सी सर्वाइकल सेंटर का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो गोवा में इसका उद्घाटन किया गया। कॉप 28 शिखर सम्मेलन का आयोजन किस देश में हुआ है? तो दोस्तों यूएई में हुआ है। टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज्यादा शतक लगाने वाले बल्लेबाज कौन है? तो दोस्तों ये है रोहित शर्मा। नेक्स्ट है, फिट इंडिया मूवमेंट की शुरुआत किस वर्ष हुई है? 2019 में इसकी शुरुआत हुई है। अभ्यास सदा तंसिक का आयोजन भारत और किस देश के बीच में हुआ है? तो सदा तंसिक जो है सऊदी अरब और भारत के बीच में इसका आयोजन किया गया। विंडहोक किस देश की कैपिटल है? तो नमीबिया की राजधानी है विंडहोक।
दोस्तों आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, सोनपुर मवेशी मेला किस राज्य में लगता है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है, ठीक है। और वर्तमान में भारत के सीडीएस कौन है इसको भी बताना है। अच्छा, आपके सामने एक इमेज दिख रही है, आपको बताना है ये व्यक्ति कौन है और इनके बारे में आपको बहुत सारी डिटेल्स देनी है। जो सबसे बेस्ट लाइन होगा वो मैं आपको कल बताऊंगा, जिसने सबसे अच्छे लाइन लिखे कमेंट बॉक्स में मैं बताऊंगा। दोस्तों टेस्ट रेगुलर होंगे और मार्क्स भी आपके रेगुलर यहाँ पे अपॉइंट होंगे। देखिए एक्चुअली मेरे पास लोगों की कमी है, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी बहुत काम होता है, रिसोर्सेज की कमी है, संसाधन की कमी है, छुपाने की कोई बात नहीं। तो अभी हमने स्पेशली टेस्ट के लिए एक टीम को हायर किया है जो आपके टेस्ट को कंडक्ट करेगी और ये वाली प्रॉब्लम आपके साथ नहीं आएगी, ठीक है। तो दोस्तों कुछ चीज़ें मैं यहाँ पर आसानी से एक्सेप्ट करता हूँ क्योंकि ये फैमिली हमारी है, इसमें कुछ भी बड़ी बात नहीं है। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए एक बड़ी टीम, बड़े संसाधन की ज़रूरत होती है। कोई भी आपके साथ काम करता है तो उसको भी ब्रेड एंड बटर चाहिए। तो अब यहाँ पर हम इन प्रॉब्लम्स को धीरे धीरे सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, और हम उस तरफ बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर अब आपका टेस्ट रेगुलर चलेगा, डेली 11 बजे आपको टेस्ट ले, लेना है। 11 बजे आपको एप्लीकेशन में टेस्ट देना पड़ेगा, आप याद रखिएगा। यहाँ पे कल टेस्ट हुआ था, पूजा कुमारी ने टॉप किया है। जो daily current affairs का टेस्ट होगा उसमें क्या पूछा जाएगा, तो जो आपका जीके होता है, जो आपका current affairs होता है, जो आपका रिवीजन होता है, उसको ध्यान से पढ़ना होगा, तभी आप टेस्ट दे पाओगे, ठीक है। पूजा कुमारी टॉप पर हैं, Chetan Kumar second, Ravi Prakash third, Vikas fourth, Neha fifth, Shalini Kumari, Alka Gautam, Babar Ansari, Nitish Kumar और पूर्णिमा आर्य। आप सभी टॉपर हैं, सबके 40 मार्क आए, सबने टॉप किया है, लेकिन यहाँ पे समय का फर्क है, समय मैंने नहीं लिखा है। तो पूजा कुमारी ने सबसे कम समय लिया होगा, इसलिए उनको सबसे टॉप पे है वो। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि मेरा एक और चैनल है, इसका नाम है स्टडी कर, ठीक है। हमारे दो चैनल हैं, एक है Raja Gupta current affairs, एक है स्टडी कर। तो स्टडी कर यह ये जो चैनल है पूरी तरीके से current affairs के लिए डेडिकेटेड होगा। कुछ स्पेशल वीडियोस हमारी टीम के भी आएंगे, तो टीम के लिए और चैनल मेरा स्टडी कर है, वहां भी मैं आपको लाइव लेता हुआ देखने को मिलूंगा। बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स आप लोगों ने 60 दिन 60 मैराथन का दिया, इसके लिए दिल से धन्यवाद। और आप अपनी पढ़ाई को और मजबूत कर सकते हैं, जिन्हें नहीं पता, मैं बार बार कह रहा हूं कि आप इसे जरूर ज्वाइन करें, ठीक है। और आज चौथा दिन है, थंबनेल अपडेटेड नहीं है, तो 60 दिन में पूरी मैथ्स खत्म, 60 दिन में पूरी रीजनिंग खत्म। और ये क्लास शाम को 7 बजे सुरजीत सर लेंगे, 8 बजे, और फिर 9 बजे राजेश सर की static gk की क्लास है, जो दस हजार प्लस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ला रहे हैं, जरूर अटेंड करिएगा क्लास को। हमारी ईयर बुक है, हमारी Monthly Current Affairs है, जो आपको कहाँ पे Studykar application पर मिलेगी। स्टडी कर को डाउनलोड कर लेना, ई बुक सेक्शन में जाना और daily current affairs की Pdf भी आपको यहीं पर मिलेगी और आपको टेस्ट भी यहीं पे देना है। तो सब कुछ एक ही जगह पर हमने रखा है, बहुत सिंपल है, सिंपल यूज है इस एप्लीकेशन का, बहुत सिंपल बना है।
तो टेस्ट जो आज आप दोगे, जिसका नंबर आप देख रहे हो, वो इसी एप्लीकेशन पर होने वाला है। Raja Gupta current affairs हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसे आप ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और आप हमें बहुत सारे हमारे इंपॉर्टेंट इंस्टाग्राम हैंडल्स पे भी आप हमें कनेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों चलने का समय हो गया है, इजाजत दीजिए, फिर मिलेंगे इसी जोश इसी ऊर्जा के साथ। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। याद रखिए, आपको और मुझे दोनों को मिलकर के इतिहास रचना है। हम दोनों यहां पर इतिहास रचने के लिए जुड़े हैं। मिलते हैं दोस्तों, खुश रहें, मुस्कुराते रहें।